गुड मॉर्निंग, नमस्कार, आदाब। मैं रिजवान महेंद्रा एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं। और आज हम लोग फिर से जुड़ चुके हैं एक नए सेशन की बात करें और एक नए सेशन में आज हम लोग की शुरुआत होगी। digestive system की बात हम लोग करने जा रहे हैं। तो जल्दी से उम्मीद करते हैं आप जुड़ चुके होंगे और काफ़ी लोग जुड़ चुके हैं। आयुष, अंशिका, सभी लोग जुड़ गए हैं, बहुत अच्छी बात है। जल्दी से जो है यहाँ पे सेशन की शुरुआत करते हैं और एक अच्छे सेशन की शुरुआत होगी। जल्दी से जुड़िए यहाँ पे और हम लोग बात करने वाले हैं कि जो है digestive system के बारे में, डाइजेशन के आज क्वेश्चंस कराने वाले हैं हम लोग। तो उम्मीद करते हैं आप लोग जुड़ चुके हैं जल्दी से। चलिए ठीक है, बहुत बढ़िया। और बिल्कुल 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 काफ़ी लोग जुड़ मुझसे जुड़ चुके हैं। चलिए अच्छी बात है यहाँ पे। और आज काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन होंगे, उनके बारे में हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं। जल्दी से यहाँ पे बात करते हैं। आवाज़ सबको आ रही है? सही आ रही है आवाज़? जल्दी से मुझे बताएं। चलिए साक्षी, आयुष, कशिश, श्वेता, आ, सभी को आवाज़ आ रही है। मुझे लगता है सबको आवाज़ आ रही है। बहुत बढ़िया। जल्दी से यहाँ पे जुड़ते हैं और आगे हम लोग बात करने वाले हैं digestive system के बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन हैं। और एक बार फिर से महेंद्रा गुरु में आपका स्वागत है। मैं रिजवान महेंद्रा आप सभी का स्वागत करता हूँ। आवाज़ सबको आ रही है या नहीं है, जल्दी से मुझे बताएं। उसके बाद जल्दी से सेशन की शुरुआत करते हैं। ठीक ठीक ठीक, आवाज़ आ रही है। इसका मतलब सब लोग जुड़ चुके हैं, आवाज़ आ रही है। जल्दी जल्दी सेशन को शेयर करें, लाइक करें। इसके बाद सेशन एक अच्छे शुरुआत करते हैं, सेशन की बढ़िया शुरुआत हम लोग कर रहे हैं। तो चलिए digestive system की बात करने वाले हैं हम लोग। डाइजेशन से रिलेटेड बातें करेंगे आज हम लोग और उसके जितना आपने डाइजेशन पढ़ा है उसके बेहतरीन क्वेश्चन करने वाले हैं। तो जल्दी से जुड़ते हैं यहाँ पे और हम लोग शुरू करते हैं, देर ना करते हुए शुरुआत करते हैं, पाचन की शुरुआत करते हैं। पाचन में जितना हम लोग ने पढ़ा उसके आगे बात करते हैं। तो आयुष, साक्षी, श्वेता, आयुष, आप लोग सब जुड़ चुके हैं, बहुत बढ़िया। सभी को गुड मॉर्निंग। और एक सेशन की, एक अच्छे सेशन की शुरुआत करते हैं जैसे कि हम लोग हर बार की तरह करते हैं। तो चलिए सेशन को शुरुआत देर ना करते हुए शुरू कर देते हैं, ज़्यादा टाइम ना लेते हुए आपके सेशन की शुरुआत करते हैं। पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है कि गैस्ट्रिक जूस जो होता है वो क्या होता है? एसिडिक होता है, अल्कलाइन होता है, या न्यूट्रल होता है, या स्लाइटली एल्कलाइन होता है? जल्दी से आप मुझे बताओगे क्या होता है। गैस्ट्रिक जूस की बात करें वो कैसा होता है? एसिडिक होता है या बेसिक होता है, न्यूट्रल होता है या उदासीन होता है? जल्दी से मुझे बताएं क्या होता है, जल्दी से मुझे बताएंगे। बिल्कुल सही आंसर मिलना चाहिए। हर दिन की तरह जो है, हर दिन की तरह जो है वो शुरुआत। और ये ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में हैं जो आपके हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे एनटीपीसी का, चाहे रेलवे का हो, चाहे जो भी एग्जाम का हो, तो बेहतरीन क्वेश्चन होंगे। मुझे उम्मीद है आपको सारी चीज़ें समझ में आएंगी। और हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, जल्दी से आंसर दीजिएगा कि जो गैस्ट्रिक जूस होता है, गैस्ट्रिक जूस के बारे में आपको पता ही होगा कि गैस्ट्रिक जूस जो होता है, अगर हम बात कर रहे हैं जठर रस की बात कर रहे हैं, गैस्ट्रिक जो अमाशय में पाया जाता है, तो तीन चीजें होती है, पेप्सिन, रेनिन, पेप्सिन होता है, रेनिन होता है, एचसीएल होता है, ये तो तीन है, ठीक है। तो जल्दी से मुझे बताएंगे। हाँ ठीक है ठीक है, काफ़ी लोग जुड़ चुके हैं। कशिश, श्वेता, अजय, आयुष, साक्षी, काफी लोग जुड़ चुके हैं, सभी को गुड मॉर्निंग। और जल्दी से शुरुआत करते हैं, जल्दी से आंसर बताएं आप, जल्दी से आंसर बताएं। आंसर जो है वो डिले नहीं होना चाहिए, जल्दी से बताएंगे। और यहाँ पे अगर हम बात कर रहे हैं तो आंसर क्या मुझे मिल रहा है, कुछ लोग आंसर दे रहे हैं, कुछ लोग आंसर नहीं दे रहे हैं, लेकिन सारे लोग आंसर देना चाहिए। जल्दी से मुझे बताएं यहाँ पे, ठीक है, जल्दी से बताएं कि क्या सही है आंसर आपका, जल्दी से, जल्दी से बताएं कौन सा आंसर सही होगा। चलिए, काफी लोगों ने आंसर दिया और आंसर क्या है, गैस्ट्रिक जूस का जो मीडियम होता है, गैस्ट्रिक जूस की बात करें तो कैसा होता है, एसिडिक मीडियम का होता है। याद रखो तीन चीजें निकलती हैं यहाँ पे, तीन चीजें निकलती हैं। एक पेप्सिन होता है, आपको पता है पेप्सिन निकलता है। दूसरा क्या निकलता है, रेनिन निकलता है, आपको पता है ये भी, तो रेनिन याद रखो, रेनिन डबल एन है। और तीसरा क्या निकलता है, एच सी एल निकलता है। तो ये तीन चीजें निकलती हैं, पेप्सिन, रेनिन, इनके बारे में अगर हम बात करें तो ठीक है। तो मुझे उम्मीद है आपको सारी चीजें जो है समझ में आ रही होंगी, ठीक है। तो जल्दी से जुड़िए और हम लोग सेशन की एक अच्छी सेशन की शुरुआत करते हैं, ठीक है। चलिए, तो आंसर आप लोग को देना है और आंसर आप लोग ने दिया, काफ़ी लोग ने आंसर दिया। चलिए कौन कौन आंसर दिया उनके बारे में भी बात कर लें। तो कशिश ने आंसर दिया, धर्मेंद्र ने दिया, बहुत बढ़िया, राहुल, नागेंद्र, सोनिया, राजेश, सभी लोग आंसर कर रहे हैं, बहुत बढ़िया आंसर कर रहे हैं। सूरज, चलिए बहुत बढ़िया बढ़िया बढ़िया, ठीक है ठीक है, आ, ठीक है ठीक है। तो चलिए यहाँ पे अगर हम बात कर रहे हैं तो ये सारी चीज़ों के बारे में बात हो रही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ज़्यादा देर ना करते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। और देखें सेशन अगर पसंद, चूंकि ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और ये क्वेश्चंस जरूर आप लास्ट सेशन तक बने रहेंगे क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है। बाकी टेलीग्राम चैनल मेरा है ही है, उस पर जुड़ सकते हैं, बाकी ढेर सारी मीडियम में होता है, याद रखें। पैंक्रियाज, याद रखें पैंक्रियाज के बारे में पूछा है। दूसरा क्वेश्चन है, पैंक्रियाज कह रहा है कि डबल रोल होता है, किस चीज के लिए डबल रोल करता है पैंक्रियाज? अग्नाशय की भूमिका में होता है, स्टोरेज भंडारेज के होता है, या अब्जॉर्प्शन के लिए होता है, या डाइजेशन या एंडोक्राइन एक्टिविटी, दोनों होती है। जल्दी से मुझे बताएं यहाँ पे, जल्दी से बताएं, जल्दी से बताएं यहाँ पे। चलिए आंसर मिलना चाहिए। पैंक्रियाज जिसको हम लोग सेकेंड लार्जेस्ट ग्लैंड कहा जाता है, सेकेंड लार्जेस्ट ग्लैंड है पैंक्रियाज। और यहां पे आपको बताना है कि पैंक्रियाज जो होता है वो इंडोक्राइन एक्सोक्राइन दोनों होता है, याद रखोगे। तो इसका नेचर कैसा होता है, एक्सो भी होता है और दूसरा क्या होता है, इंडो भी होता है, याद रखो एक्सो इंडो दोनों होता है। इसका मतलब क्या होता है, ये दोनों होता है, याद रखें। दोनों का मतलब क्या हो गया यहाँ पे, बिल्कुल आंसर मिलना चालू हो गया, काफी लोग आंसर कर रहे हैं। चलिए तफसीर, शिवानी, सुमित, श्वेता, अजय, धर्मेंद्र, सभी लोग आंसर कर रहे हैं, अच्छा आंसर कर रहे हैं, बहुत बढ़िया। और आंसर क्या है कि आंसर जो हो जाएगा सी आंसर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये डाइजेशन में भी भाई एंजाइम निकालता है और एंडोक्राइन एक्टिविटी का मतलब है इस यहाँ से हार्मोन निकलता है। तो सारी चीजें आपको पता है, बढ़िया है, ज्यादा से ज्यादा लोग जुड़िए और लिंक को शेयर भी करिए। और ठीक है, अच्छे क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं, शुरुआत हो गई है, काफी अच्छे लोग जुड़ रहे हैं और रोज की तरह आफरीन, नेहा, धर्मेंद्र, सुमित, गजेंद्र सब लोग जुड़ चुके हैं। आंसर भी बता रहे हैं, सभी लोग का आंसर सही है, सी बिल्कुल आंसर सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जल्दी से बताइएगा, चूंकि आपने डाइजेशन पढ़ा है इसलिए बिल्कुल गलत नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन की शुरुआत कर रहे हैं हम लोग। तीसरा क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, complete digestion of the food occurs in. Complete भोजन का कम, जो कंप्लीट डाइजेशन होता है कहां होता है? स्टमक में, स्मॉल इंटेस्टाइन में, पैंक्रियाज में, लार्ज इंटेस्टाइन में। जल्दी से मुझे बताना है, आंसर जो है सही होना चाहिए, बिल्कुल सही होना चाहिए। कंप्लीट डाइजेशन जो फूड का होता है कहां पे होता है? स्टमक में, स्मॉल इंटेस्टाइन में, पैंक्रियाज में या अग्नाशय में? चलिए काफी लोग ने आंसर दिया, हाँ आ, ठीक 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 ठीक, सभी सभी ऑप्शन के बारे में मैं बता रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल आंसर मिलना चालू हुआ। क्या बात है, आंसर जैसे ही मैंने दिया, नगेंद्र, पिंकी, गजेंद्र, तफसीर, धीरेन्द्र, उत्कर्ष, सभी लोग, सुमित, क्या बात है, जबरदस्त जबरदस्त सेशन चल रहा है, बहुत बढ़िया सेशन चल रहा है। और आंसर आपने दिया कि स्मॉल इंटेस्टाइन में भोजन का सभी डाइजेशन हो जाता है। स्टमक के बारे में आपको पता है, स्टमक हमारा जो है वो प्रोटीन का डाइजेशन सबसे पहले स्टार्ट करता है, याद रखो प्रोटीन का यहाँ पे डाइजेशन सबसे पहले स्टार्ट होता है। और पैंक्रियाज के बारे में अभी आपने पढ़ा कि दूसरी सबसे बड़ी ग्लैंड होती है, सेकेंड लार्जेस्ट ग्लैंड है, सेकेंड लार्जेस्ट ग्लैंड है, याद रखोगे। और इसको मिक्स ग्लैंड कहा जाता है, ये भी आपको पता है। लार्ज इंटेस्टाइन में वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है, याद रखो यहाँ पे वाटर जो है वो एब्जॉर्ब होता है, क्या होता है? वाटर का एब्जॉर्प्शन होता है। तो ये चीजें याद रखना है। तो क्या चीजें हैं, चलिए आपको पता है, बहुत बढ़िया। चलिए आपने बताया, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चलिए कह रहे हैं कि the name of digestive juice that lacks enzymes but help in digestion. कह रहे हैं कि कौन सा डाइजेस्टिव जूस है जिसमें एंजाइम नहीं होता फिर भी डाइजेशन में मदद करता है। चलिए काफी लोग ने आंसर दिया, धर्मेंद्र, नेहा, गजेंद्र, चलिए क्या बात है, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं आप लोग, अच्छी तरीके से सेशन में बने रहेंगे लास्ट तक, क्योंकि वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जितना आपने डाइजेशन पढ़ा उसका सारा ये थीम है, और ये अगर आपको पता हो गया, ये अच्छे से आप कर ले गए तो बाकी बाकी आपने चूंकि रिवीजन, आप एक हिसाब से रिवीजन भी होगा और ये पूरा डाइजेशन इस आधे घंटे में आपका पूरा कंप्लीट होगा। याद रखें बहुत बेहतरीन क्वेश्चन होंगे और आंसर मिलना चालू हो गया। चलिए सोनू, रूसी, अजय, राखी, उत्कर्ष, योगेंद्र, रूस, राजेश, ठीक है, नीरज, रवि, सोनम, क्या बात है, जबरदस्त जबरदस्त। और आंसर आपका मिला, और आंसर क्या है? Bile juice. आपको पता है कि बाइल जूस कहां से सिक्रेट होता है? लीवर से सिक्रेट होता है, आपको पता है लीवर से सिक्रेट होता है। और लीवर हमारी बॉडी की सबसे बड़ी ग्लैंड है। पैंक्रियाटिक जूस के बारे में पता है, ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन और एमाइलेज निकलता है, और टाइलिन से एमाइलेज निकलता है, याद रखें। और पेप्सिन तो जानते ही हैं, पेप्सिन कहां से निकलता है? ये तो निकलता कहां से भाई? स्टमक से निकलता है, याद रखोगे, चलिए क्या बात है, सब लोग अच्छे से आंसर कर रहे हैं, क्या बात है। और टाइलिन जो है कहां से निकलता है, ये सलाइवा से निकलता है। तो सेशन में लास्ट तक जरूर बने रहेंगे। आज सेशन का डाइजेशन का अगर देखें तो सबसे बेहतरीन है, क्योंकि आज यहाँ पे हम लोग क्लास कर रहे हैं। देखें शाम को जो है, जैसे अभी हम बात करेंगे दोपहर में तीन बजे भी हम लोग जुड़ेंगे, और शाम को, शाम को बहुत इंपॉर्टेंट है, जुड़िएगा जरूर। शाम को डिजीज के बारे में बात करेंगे और ऐसे ऐसे ट्रिक के बारे में बात करेंगे जो आपने कभी देखा नहीं होगा, कभी सोचा नहीं होगा। तो बहुत आसानी से याद करेंगे शाम को सेवन थर्टी पे, शाम को सेवन थर्टी पे जरूर जुड़िएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन काफी लोग ने आंसर दिया, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, हर एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, मुझे उम्मीद है आप बताएंगे जरूर। जल्दी से बताना है। धर्मेंद्र बता दिए, आयुषी बता दिए, सोनिया बता दिए, सुमित बहुत बढ़िया आंसर बताया आप लोगों ने, अच्छा लगा, बहुत अच्छा आंसर कर रहे हैं। कह रहा है कि ग्लीसन कैप्सूल जो होता है वो कहाँ पाया जाता है, जल्दी से मुझे बताना है कि ग्लीसन कैप्सूल जो होता है वो कहाँ पाया जाता है, किडनी में, लीवर में, पेंक्रियाज में, स्टमक में। जल्दी से मुझे बताएंगे यहाँ पे कि ग्लीसन कैप्सूल्स जो होता है वो कहाँ पे पाया जाता है, जल्दी से मुझे बताएं। चलिए काफी लोगों ने बताया, सुमित, आफरीन, राजेश, महिमा, अंकिता, तफसीर, अंक। चलिए आप लोग अच्छा आंसर दे रहे हैं, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं, क्या बात है, जबरदस्त आंसर दे रहे हैं, बहुत बढ़िया लग रहा है। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। सेशन को और आगे बढ़ाते हैं हम लोग, और जो है आंसर मिलना भी चालू होगा, क्या बात है, सभी लोग आंसर कर रहे हैं। बी आंसर बिल्कुल सही है, याद रखो ग्लीसन्स कैप्सूल, ग्लीसन्स कैप्सूल कहां पे आता है, लीवर में, याद रखो लीवर में पाया जाता है ग्लीसन्स कैप्सूल, याद रखेंगे लीवर में पाया जाता है ग्लीसन्स कैप्सूल, याद रखोगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखोगे कि जैसे ग्लीसन्स कैप्सूल जो होता है वो लीवर की जो हिपैटिक लोब्यूल होती है वो उसके पास पाई जाती है ग्लीसन्स कैप्सूल, याद रखोगे, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखोगे, ठीक है। आपको पता है लीवर सबसे बड़ी ग्लैंड है, और जैसे क्या होता है कि कभी-कभी कोई आर्गन जो है वो कट जाए, आर्गन जो है जैसे मान लीजिए अगर हमारी बॉडी से कोई डोनेट करना है तो लीवर थोड़ा सा कट करके डोनेट कर सकते हैं, लेकिन ऐसा होता कि किडनी आप डोनेट कर रहे हैं तो किडनी पूरा देना पड़ रहा है, लीवर थोड़ा काट के निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। रीजनरेशन पावर मैक्सिमम होती है, जैसे लिजर्ड की टेल कट के गिर जाती है तो दोबारा फिर से आ जाती है, उसी तरीके से लीवर अगर थोड़ा सा काट के निकाल दो तो फिर से वापस लीवर आ जाता है। कहोगे ये कौन सी बात हुई, ठीक है, ऐसे ही बात होती है, लेकिन ब्रेन की सेल दोबारा वापस नहीं आ पाती, याद रखोगे, बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है। कभी ठीक है, ठीक, कोई नहीं यार, कोई नहीं है, परेशान ना होइएगा आप, परेशान बिल्कुल ना होइएगा। सारी चीजें जो है वो सभी क्वेश्चंस, जितने क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है सारे क्वेश्चंस आ जाएंगे, परेशान बिल्कुल ना होइएगा। चलिए जल्दी से बताएंगे, एक क्वेश्चन और आ गया और अच्छा क्वेश्चन आपके आ गया यहाँ पे। चलिए प्रदीप, रूसी, अजय, धर्मेंद्र, आप लोगों ने अच्छा आंसर दिया, साक्षी बिल्कुल बिल्कुल सभी लोगों ने आंसर किया। चलिए क्या बात है, अगला क्वेश्चन है और अच्छा क्वेश्चन है, कह रहा कि लीवर का जो अप्रॉक्स वेट होता है वो कितना होता है, जल्दी से मुझे बताएंगे। लीवर का अप्रॉक्स वेट कितना होता है, जल्दी से मुझे बताएंगे। 1.4 केजी, 2.3 केजी, 0.9 केजी, 1.8 केजी, जल्दी से मुझे बताएंगे लीवर का अप्रॉक्स वेट कितना होता है, जल्दी से मुझे बताएंगे। चलिए जल्दी से, बिल्कुल। चलिए क्या बात है, क्या बात है, सभी लोग आंसर कर रहे हैं, क्या बात है। सेशन को भाई जल्दी से शेयर करें और बढ़ाएं, चूंकि मजा आएगा तभी, और लाइक भी करते रहेंगे, चूंकि आप ही मेरी एनर्जी हो। याद रखें एनर्जी तभी मिलती है जब आप जो है साथ देते हैं। इसी तरीके से बने रहेंगे। चलिए क्वेश्चन का आंसर आप देखो, ये क्वेश्चन किसी का गलत नहीं होगा और मुझे उम्मीद है क्योंकि मुझसे आप पढ़ रहे हैं तो गलत होने का चांसेस बनता ही नहीं है। और कोई भी एग्जाम देख, देख लीजिएगा, अगर मेरे साथ सेशन में बने रहेंगे या हर जो है टॉपिक, हर लेक्चर जो है अटेंड कर रहे हैं मेरे साथ, मैं गारंटी के साथ कहता हूं आपका एक क्वेश्चन भी कहीं से फंस नहीं सकता। आप कहोगे क्या बात है। चलिए इसी बात पर क्या बात है, और आंसर मिला 1.4 केजी। याद रखो सबसे बड़ा अगर आर्गन की बात करें, लार्जेस्ट आर्गन की बात करें तो स्किन होता है। याद रखो स्किन सबसे बड़ा आर्गन होता है, ये 1.4 केजी होता है, ये लीवर होता है। और सबसे हैवी आर्गन तो हमारा ब्रेन जो है सबसे हैवी आर्गन होता है। क्या बात है, महिमा, कशिश, अजीत, सुमित, नागेंद्र, सभी लोग आंसर कर रहे हैं, क्या बात है, जबरदस्त। अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, जबरदस्त। चलिए बढ़िया, धर्मेंद्र, महिमा, आफरीन, सूरज, आरसी, सोनिया, क्या बात है, जबरदस्त जबरदस्त। सेशन को आगे बढ़ाते हैं। कह रहा है इंसुलिन कहां से निकलता है, जल्दी से मुझे बताएंगे। ये भी मैं आपको पढ़ाया हूं और गलत नहीं होना चाहिए। क्या बात है, 1.4 केजी का आपने गजब बता दिया। क्या भाई, भाई बहुत सही, बहुत सही बता रहे हैं। इसका मतलब समझ में आ रहा है, पढ़ाने का फायदा दिख रहा है। देखो क्वेश्चन आपके गलत ही नहीं हो रहे हैं, यहां भी गलत नहीं होंगे, मुझे उम्मीद है बिल्कुल गलत नहीं होगा। चलिए जल्दी से बताएंगे, इंसुलिन जो है पेंक्रियाज से निकलती है, कहां से निकलती है ये आपको बताना है। काफी लोगों ने आंसर इसका पहला दिया था, बहुत अच्छा आंसर दिया था आप लोगों ने। चलिए इसको बताना है आपको, जल्दी से बताना है। और सेशन को हम लोग बढ़ाते हैं, सुंदर सेशन बनाते हैं हम लोग, क्योंकि एनर्जी भरपूर आपकी मिलनी चाहिए। एनर्जी तभी मिलेगी जब आप लोग ज्यादा जुड़े होंगे, तभी एनर्जी मिलती है। इसी तरीके से हम लोग बात कर रहे हैं। क्वेश्चन आपका है इंसुलिन कहां से निकलती है, आंसर सही होना चाहिए। बिल्कुल क्या बात है, धीरज, अजय, शालिनी, पप्पू, शिवम, अतुल, राकेश, क्या बात है, आयुषी, जबरदस्त, श्वेता, नरेंद्र, अजय, धर्मेंद्र, क्या बात है, सभी लोग का आंसर सही है। और आंसर क्या है, आइलेट ऑफ लैंगरहैंस। <coughs> आपको पता होना चाहिए कि पिट्यूटरी ग्लैंड जो होती है, जो, जो पेंक्रियाज हमारी होती है, उसमें आइलेट ऑफ लैंगरहैंस पाई जाती है, लैंगरहैंस की दीप कोशिकाएं पाई जाती हैं, जिसकी वजह से उसमें बीटा सेल होती है। याद रखो, तो बीटा सेल एक होती है, तो बीटा सेल से क्या निकलता है, इंसुलिन निकलता है। याद रखोगे बीटा सेल से क्या निकलता है, इंसुलिन निकलता है। याद रखो इंसुलिन एक अमेरिकन कंपनी थी जिसका नाम था इली लिली। क्या नाम था, इली लिली। उसने ह्यूमुलिन जो है बनाई थी, जिसके लिए नोबेल प्राइज भी मिला था उसको, ठीक है, याद रखोगे। चलिए सुमित, आयुष, आप लोग अच्छे से जुड़े हैं, बहुत बढ़िया लग रहा है, बहुत अच्छा सेशन चल रहा है, क्या बात है, जबरदस्त। चलिए अंशिका, राजेश, महिमा, चलिए आप लोग जुड़ चुके हैं, बहुत बढ़िया। चलिए आंसर आप लोग अच्छा कर रहे हैं, आंसर बहुत बढ़िया। अल्फा से ग्लूकागॉन निकलता है, बीटा से इंसुलिन निकलता है, सोमेटोस्टेटिन डेल्टा सेल से निकलता है या गामा सेल से निकलता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, और ये और अच्छा आंसर है, फिर वही क्वेश्चन थोड़ा सा अलग हो गया। इंसुलिन किस सेल से निकलता है ये आपको बताना है। क्वेश्चन गलत बिल्कुल नहीं होना चाहिए, याद रखोगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सेशन में लास्ट तक जरूर बने रहेंगे। कह रहा कि इंसुलिन कहां से निकलती है, अल्फा सेल से, बीटा सेल से, डेल्टा सेल से या एफ सेल से, जल्दी से मुझे बताएंगे। क्वेश्चन अच्छे ही होंगे, याद रखो। हाँ बिल्कुल आकांक्षा, इली लिली, ठीक है, आप लोग ने बताया, बहुत बढ़िया। चलिए ठीक है, ठीक है, याद रखेंगे। पहले पहले जो है कैटल्स के जो जानवरों को पेंक्रियाज से इंसुलिन बनाई जाती थी, तो इतना जानवर कहाँ मिलेगा, उसको काट काट के पेंक्रियाज बनाया जाएगा, तो याद रखेंगे। तो ये इंपॉर्टेंट था इंसुलिन के लिए। चलिए आंसर सभी लोग ने दिया। इंसुलिन का जो है वो कहाँ से निकलता है, बीटा सेल से निकलता है। सभी लोग आंसर कर रहे हैं, क्या बात है। प्रदीप, आफरीन, आकांक्षा, सुमित, पलक, आ, सोनिया, शिवम, आप लोग अच्छा आंसर करें। धर्मेंद्र, बहुत बढ़िया, बहुत शानदार, क्या बात है, जबरदस्त। इसी तरीके से आंसर दे दे। मैं बता रहा हूं, कोई भी एग्जाम आपको कोई भी रोक नहीं सकता। साइंस सेक्शन की बात कर रहा हूं, साइंस सेक्शन में कोई भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो आपके एग्जाम में आए, आप मुझे बताइएगा कि सर ये क्वेश्चन आपने नहीं पढ़ा था। मैं गारंटी के साथ बताता हूं, कोई भी question, even PCS, SI, railway, NTPC, SSC, कोई भी एग्जाम हो जिसमें साइंस आता हो या कोई भी जैसे जो भी आता हो, उसमें से आप पूछ सकते हो, मैं आपको बताऊंगा गारंटी के साथ, मैंने पढ़ा है आपको और आपका गलत नहीं होगा, गारंटी के साथ बता रहा हूं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। छोटी आंत का, यह भी आपने पढ़ा है, छोटी आंत का स्मॉल इंटेस्टाइन के जो तीन पार्ट होते हैं, पहले पार्ट को क्या कहा जाता है, जल्दी से मुझे बताएंगे। पहले पार्ट को क्या कहा जाता है, जल्दी से मुझे बताएंगे। चलिए बहुत बढ़िया, बढ़िया। आ, <clears throat> अच्छा ठीक है, ठीक है सूरज, कोई भी दिक्कत नहीं है, मैं ऑप्शन को भी पढ़ दे रहा हूं, ठीक है, परेशान मत होइएगा बिल्कुल। चलिए ठीक है, यहां पे आप बात किया छोटी आंत जो होती है, छोटी आंत के तीन पार्ट हैं, उसमें पहला पार्ट कह रहा है कि ड्यूडेनम है, इसोफेगस है, लेरिंग्स है, या इसमें से कोई नहीं है। जल्दी से मुझे बताएंगे आंसर। और इस तरीके से काफी लोग ने आंसर दे रहे हैं, काफी लोग साथ बने हुए हैं, क्या बात है, जबरदस्त सेशन होना चाहिए और इसी तरीके से आप बने रहेंगे तो सेशन जबरदस्त ही होगा। गजब गजब, क्या बात है। हाँ ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलिए अच्छा आंसर बता रहे हैं आप, क्या बात है, बहुत बढ़िया आंसर बता रहे हैं। चलिए और आंसर मिला ड्यूडेनम, मैंने बताया था आपको, याद रखें, मैंने बताया था आपको इस जो स्मॉल इंटेस्टाइन है, डीजेआई आपको बताया था मैंने, डीजेआई आपको बताया था, याद रखो डीजेआई, कौन आई, डीजेआई। तो पहला जो भाग है वो क्या कहलाएगा, ड्यूडेनम कहलाएगा, याद रखो ड्यूडेनम है। इसोफेगस तो हमारा ग्रास नली है, लैरिंग्स जो होता है वो तो हमारी वॉइस बॉक्स होती है। तो ये सारी चीजें थी, आपको क्लियर होना चाहिए। चलिए काफी लोग अच्छा आंसर दिया, और सुरेश, शिवानी, सागर, प्रदीप, श्वेता, नागेंद्र, आरसी, प्रदीप, चलिए आप लोग अच्छा आंसर करें, बहुत बढ़िया आंसर कर रहे हैं, बहुत अच्छा सेशन में आप लोग जुड़े हैं, क्या बात है, जबरदस्त। और एक और क्वेश्चन, एक और अच्छा क्वेश्चन, लार्जेस्ट सलेवरी ग्लैंड, सबसे बड़ी सलेवरी ग्लैंड कौन सी होती है, ये जरूर बताना आपको, गलत नहीं होना चाहिए क्वेश्चन। मुझे उम्मीद है आप गलत नहीं करोगे, उम्मीद है गलत नहीं करोगे, याद रखो।
इंपॉर्टेंट है, इसलिए गलत नहीं होना चाहिए, मुझे उम्मीद है। चलिए जल्दी से बताएंगे, धर्मेंद्र, साक्षी, क्या बात है, राजेश, जबरदस्त जबरदस्त आप लोग बता रहे हैं बहुत, और इस तरीके से आप लोग क्वेश्चन बताते रहे, अच्छा लग रहा है कितना कि एक भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं हो रहा, क्या बात है, इतना आपने अच्छे से पढ़ा है कि कोई भी क्वेश्चन गलत हो ही नहीं। रूसी, नागेंद्र, दीपेंद्र, ठीक है, गजब गजब। चलिए ये भी रूसी ने आंसर बताया, parotid gland is the largest gland. चलिए बहुत बढ़िया नागेंद्र, चलिए काफी लोग ने आंसर किया। और सबसे बड़ी ग्लैंड का नाम क्या है? पैराटिड ग्लैंड है, ये सबसे बड़ी ग्लैंड होती है, याद रखो पैराटिड जो होती है सबसे बड़ी है। और यहां पे एक बीमारी का मैंने जिक्र किया था, एक बीमारी होती है मम्स, जिसका नाम होता है गलसुआ। आपने सुना होगा गलसुआ। तो गलसुआ में क्या होता है, इस ग्लैंड में वायरल इन्फेक्शन हो जाता है, याद रखोगे, वायरस का इन्फेक्शन हो जाता है जिसकी वजह से प्रॉब्लम हो जाती है, याद रखोगे। चलिए आंसर ने सभी ने दिया, क्या बात है, आकांक्षा, श्वेता, आलोक, मुकेश, अजय, क्या बात है, सभी लोग अच्छा आंसर कर रहे हैं, क्या बात है, बहुत बढ़िया आंसर सभी लोग ने सी आंसर दिया, क्या बात है। एक क्वेश्चन भी गलत नहीं होना चाहिए आपसे, मैं उम्मीद यही करूंगा एक भी क्वेश्चन आपका गलत नहीं होना चाहिए, क्योंकि क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, और अच्छा क्वेश्चन है, ये मुझे जवाब दीजिएगा, सही जवाब दीजिएगा। चलिए क्वेश्चन है कि how pepsin differing from pepsin, pepsin जो है वो ट्रिप्सिन से कैसे अलग है, जल्दी से आपको बताना है। ये क्वेश्चन आपने किया तो इसका मतलब बहुत आप अच्छे से सीख गए डाइजेशन। पहला है कि ये जो है एसिडिक मीडियम में काम करता है। ट्रिप्सिन की बात कहा, कह रहा है कि पेप्सिन जो है वो ट्रिप्सिन से कैसे अलग है, तो कह रहा है कि digest protein in acidic medium, दूसरा कह रहा है कि digest protein in alkaline medium, फिर कह रहा है digest carbohydrate in acidic medium या कार्बोहाइड्रेट डाइजेशन एल्कलाइन मीडियम में करता है। जल्दी से मुझे बताएंगे। चलिए बिल्कुल नागेंद्र आपने बोला पैराटिड ग्लैंड जो होता है उसमें मम्स जैसी बीमारी हो जाती है, इंफेक्शन हो जाता है। जल्दी से, सही है, बहुत बढ़िया। चले <clears throat> क्या बात है, सब जबरदस्त जबरदस्त चल रहा है, बहुत अच्छा सेशन चल रहा है, उम्मीद करते हैं आपको अच्छा लग रहा होगा। क्या बात है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया। हाँ देखें यहां पे याद रखें ये इंपॉर्टेंट है, कह रहा है कि पेप्सिन जो है वो डिफर कैसे करता है, क्योंकि पेप्सिन जो है वो मीडियम, बिल्कुल क्या बात है आयुष, आकांक्षा, क्या बात है, जबरदस्त जबरदस्त, बहुत बढ़िया। और ये एसिडिक मीडियम में डाइजेशन करता है, कौन? पेप्सिन एसिडिक मीडियम में करता है, और ट्रिप्सिन जो है वो बेसिक मीडियम में डाइजेशन करता है। याद रखो पेप्सिन कहां से निकलता है, याद रखो पेप्सिन तो निकलता है स्टमक से, और ट्रिप्सिन कहां से निकलता है? पेप्सिन तो निकलता है कहां से भाई? स्टमक से निकलता है, याद रखोगे ये स्टमक से निकलता है। और ट्रिप्सिन जो है वो कहां से निकलता है? वो पेंक्रियाज से निकलता है, याद रखोगे, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखोगे, इसको जरूर याद रखेंगे, यहां पे इंपॉर्टेंट इतनी चीजें हैं, इसके बारे में जरूर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। काफी लोग ने आंसर दिया, बहुत बढ़िया दिया, धर्मेंद्र, राजीव, प्रदीप, महिमा, ठीक है, क्या बात है, आकांक्षा, आयुष, श्वेता, चलिए बहुत बढ़िया लगा क्वेश्चन आप बता रहे हैं। Secretion of gastric juice, gastric juice के सिक्रेशन को कंट्रोल कौन करता है? इंट्रोगैस्ट्रॉन, कोलिसिस्टोकाइनिन, गैस्ट्रिन या पेप्सिन? जल्दी से मुझे बताएंगे यहाँ पे। <clears throat> कह रहा है इंट्रो, यहां पे कह रहा है कि गैस्ट्रिक जूस का सिक्रीशन जो होता है वो कौन करता है, याद रखें इंट्रोगैस्ट्रॉन कंट्रोल करता है, कोलिसिस्टोकाइनिन या गैस्ट्रिन या पेप्सिन। यहां पे आपको बताना है, अच्छा आंसर बताना, मुझे उम्मीद है आप सही बताएंगे, क्योंकि आप अच्छे से पढ़ चुके हैं इसलिए गलत नहीं बताएंगे। जल्दी से यहां पे बात कर रहे हैं हम लोग और आंसर सही होना चाहिए। चलिए क्या बात है, हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, और सही आंसर दे रहे हैं, सी आंसर दे रहे हैं साक्षी, बिल्कुल सही। प्रदीप सी आंसर मिला, क्या बात है। गैस्ट्रिन, क्या बात है, कोई क्वेश्चन गलत होने वाला नहीं है आज, क्या बात है, कितना कॉन्फिडेंस है आप में कि आप जो है वो गलत बिल्कुल नहीं हो पा रहे हैं, क्या बात है। चलिए बहुत बढ़िया, अजय इस तरीके से क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं आप लोग, देर ना करते हुए क्वेश्चन आगे। चलिए यहाँ पे आप लोगों ने अच्छा आंसर दिया, सुमित, धर्मेंद्र, साक्षी, क्या बात है, जबरदस्त जबरदस्त आप बता रहे हैं। चलिए कह रहे हैं कि टेस्ट बड जो होता है वो बिटर स्वाद जो है वो कहाँ मिलता है। बिटर का मतलब कड़वा, कड़वे स्वाद के लिए जो टंग पे 1500 से 3000 टेस्ट बड्स पाई जाती हैं। कभी कभी कुछ लोग देखा होगा कि कभी टंग को जो है ज़्यादा क्लीन करने के चक्कर में टेस्ट बड को ही गायब कर देते हैं, तो कभी कभी ऐसा होता है कि कुछ लोग को स्वाद ही नहीं मिल रहा है तो इसलिए दिक्कत हो जाती है, तो काफ़ी लोग परेशान हो जाते हैं इस तरीके से। चलिए ठीक है, नेक्स्ट यहाँ पे बात कर रहे हैं कि टेस्ट बड जो है बिटर का स्वाद जो है वो कहाँ मिलता है। बिल्कुल आंसर सही मिलना चाहिए। और आपको मैंने बताया था, डायग्राम बताया था कि ऐसा डायग्राम मैंने टंग का बनाया था, तो उसमें ऐसे डॉटेड डॉटेड स्ट्रक्चर थे, तो उसको मैंने बोला था आगे की तरफ क्या लगता है, स्वीट लगता है, और यहाँ पे जो है कैसा लगता है, साल्टी, यहाँ पे साल्टी, और यहाँ पे क्या लगता है, सोर लगता है, और लास्ट में क्या लगता है, बिटर, यहाँ पे क्या लगेगा, बिटर। तो याद रखो बिटर इधर लगता है। इसका मतलब क्या है, पोस्टीरियर साइड आंसर सही है, पोस्टीरियर साइड जो है वो आंसर सही आ रहा है। कह रहा है कि जो कड़वे स्वाद के लिए वो कहाँ पाई जाती है, तो पोस्टीरियर साइड पे। पोस्टीरियर साइड मतलब यहाँ पे पिछला हिस्सा, अरे ठीक है ठीक है ठीक है, पोस्टीरियर का मतलब पिछला है, याद रखो पोस्टीरियर मतलब पिछला है, उल्टा हो गया ऑप्शन, देखें यहाँ पे थोड़ा सा याद रखो, पोस्टीरियर का मतलब है पिछला हिस्सा, ठीक है, पोस्टीरियर साइड बोलते हैं उसको, ठीक है, परेशान ना होइएगा। जिन लोगों ने आंसर बी भी दिया वो भी सही है, क्योंकि हिंदी इंग्लिश में थोड़ा सा यहाँ पे कंफ्यूजन है, परेशान मत होइएगा, ठीक है। जल्दी से यहाँ पे बात करें तो पोस्टीरियर का मतलब है पीछे के साइड, पीछे का हिस्सा। अगर आपने बी भी दिया आंसर, ए भी दिया, तो दोनों आंसर मैं मान रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए बी भी सही है आपका और ए भी सही है। तो पीछे के साइड में जिसको पोस्टीरियर बोलते हैं, तो अगर आंसर कहें तो ये अगर आपने बी दिया इसके हिसाब से सही है, अगर इसके हिसाब से दिया तो ये भी आंसर सही है, क्योंकि यहाँ पे थोड़ा सा हिंदी इंग्लिश में थोड़ा कंफ्यूजन होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। Chymotrypsin is the component of, chymotrypsin जो होती है, हाँ ठीक है ठीक है ठीक है, काइमोट्रिप्सिन जो है कहां से निकलती जल्दी से मुझे बताएंगे, बाइल से, पैंक्रियाटिक जूस से, सक्कस एंटेरिकस से या गैस्ट्रिक जूस से, जल्दी से मुझे बताएंगे कहां से निकलती है, ठीक है। हाँ कोई दिक्कत नहीं, मैंने बोला अगर आपने हिंदी में देख के बी जवाब दिया सही है, अगर इंग्लिश देख के ए जवाब दिया तो भी सही है, मैंने दोनों आंसर मान लिया आपका। चलिए ठीक है ठीक है, कोई बात नहीं है, परेशान बिल्कुल ना होइएगा, क्योंकि क्वेश्चन है, आपने आपने जवाब दिया, चूंकि आप मुझसे पढ़ रहे हैं इसलिए गलत तो हो ही नहीं सकता है, गलत नहीं करेंगे आप, मुझे उम्मीद है पूरी गलत नहीं कर सकते हैं, कोई बात नहीं। चलिए नेक्स्ट आते हैं हम लोग, और कह रहा है कि काइमोट्रिप्सिन जो होता है वो कहां से निकलता है, आपने आंसर सही बताया, क्या बात है, ये भी क्वेश्चन क्लियर हुआ। आ, <clears throat> हाँ चलिए चलिए चलिए, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, आपने बताया और आंसर सही है, क्या बात है। पैंक्रियाटिक जूस जो होता है वो है सही आंसर है, याद रखिए पैंक्रियाटिक जूस जो है सही आंसर है, क्या बात है, जबरदस्त आंसर बता रहे हैं आप लोग, क्या बात है, जबरदस्त। पैंक्रियाटिक जूस, पिंकी, प्रदीप, पप्पू, सुमित, साक्षी, दीपेंद्र, सुमित, क्या बात है, क्या बात है, सभी लोग आंसर सही कर रहे हैं, क्या बात है। क्या भाई, क्या सुबह सुबह क्या नाश्ता पानी कर लिया था कि एनर्जी इतनी ज्यादा मिल गई है आपको कि आपके क्वेश्चन ही गलत नहीं हो रहे, क्या बात है, जबरदस्त, बहुत बढ़िया। डाइजेशन कंप्लीट कहाँ होता है, ये क्वेश्चन अगर आपने बता दिया तो मैं समझ गया कि आपने डाइजेशन पूरा पढ़ लिया। अगर ये क्वेश्चन आपने बता दिया, मुझे उम्मीद है कि ये क्वेश्चन जरूर आप बताओगे। क्या बात है, क्या बात है। चलिए जल्दी से, चलिए सभी लोग जो है आंसर बता रहे हैं और अच्छा आंसर बता रहे हैं इस तरीके से, क्या बात है, चलिए बहुत बढ़िया। हाँ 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 ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। थ्योरी क्लास आपका कितने टाइम में होता है? देखें यही तो हम लोग पढ़ते हैं, जैसे आज शाम को आप पढ़ेंगे डिजीज, सेवन थर्टी पे डिजीज पढ़ेंगे सब लोग, आज शाम को सेवन थर्टी पे हम लोग लाइव होंगे, डिजीज पढ़ेंगे। तो तीन बजे जो है वो क्वेश्चंस का दौर रहेगा, तीन बजे अभी दोपहर में, और शाम को, हाँ बिल्कुल आपने सुमित बोला चाय पी है, चाय पीजिए कोई दिक्कत नहीं है, साथ में चॉकलेट जरूर खाइएगा। चॉकलेट इसलिए क्योंकि आपको एनर्जी मिलती है, और दूसरी चीज जो है खट्टे फलों का सेवन जरूर करें क्योंकि कोविड की प्रॉब्लम चल रही है, तो कोविड से लड़ना है, इम्यूनिटी को बढ़ाना है। इम्यूनिटी के बढ़ाने के लिए क्या करना है आपको, एक, एक जो है आंवला आपको पर डे खाना है, एक हरी मिर्च डेली खानी है और एक चॉकलेट डेली खानी है। और चॉकलेट कैसी, डार्क चॉकलेट खानी है, याद रखोगे। ये तीन चीजें इस्तेमाल करते रहे, कोरोना कभी नहीं मिलेगा आपको, आप जो है परेशान बिल्कुल ना होएगा। और आंसर सही है इस तरीके से बी आंसर का क्या मुझे खुश कर दिया आप लोग ने, क्या बात है, जबरदस्त दीपेंद्र, क्या बात है, आयुषी, सुमित छा गए आप लोग, गजब, आंशिका क्या बात है। जय जैसा मैं सोच रहा था आपने वैसा ही बताया, सही आंसर है इलियम। चूंकि डुओडेनम में शुरुआत होता है, सबसे ज्यादा ग्लैंड वहीं पाई जाती है, लेकिन एब्जॉर्प्शन इलियम में सबसे ज्यादा होता है, तो डाइजेशन का लगभग पाचन इलियम में हो जाता है। क्या बात है, जबरदस्त। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं इसी तरीके से। <clears throat> ठीक है, क्या बात है मुकेश, जबरदस्त, पूनम, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, चलिए क्या बात है, क्या बात है, आफरीन, श्वेता, आप लोग अच्छा आंसर कहें। चलिए कह रहा है कि सेमी डाइजेस्टिव फूड जो है वो अगर ड्यूडेनम में इंटर करता है, मतलब स्मॉल इंटेस्टाइन में इंटर करता है, तो उसका नाम क्या होता है। मैंने तीन नाम बताए थे आपको, अगर पता होगा। मैंने बोला था कि एक होता है, एक होता है क्या होता है बोलस, एक होता है मैंने नाम बताया था बोलस, और एक होता है काइम, और एक होता है काइल। ये तीन नाम हमने बताए थे, याद अगर आपको आ रहा होगा तो तो इसको काइल बोलते हैं या या इसको ऐसे भी बोल सकते हैं, काइल काइल भी बोल सकते हैं इस तरीके से। तो आंसर मिलना चालू, क्या बात है, मुझे बताना नहीं पड़ रहा है। बोलस बोलते हैं माउथ में, बोलस को बोलते हैं कि माउथ वाले फ़ूड को बोलते हैं, याद रखो क्या बोलते हैं, माउथ वाले फ़ूड को बोलस कहा जाता है। और काइम मतलब स्टमक, अगर खाना पहुँच गया स्टमक में तो बोलते हैं। और अगर काइल की बात करें, यहाँ पे काइल की बात करें तो इंटेस्टाइन, याद रखो इंटेस्टाइन में। तो आंसर क्या हो जाएगा, काइल आंसर सही है, सी आंसर, क्या बात है पिंकी, नगेंद्र, ठीक है ठीक है ठीक है, क्या बात है, आ, ठीक है, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया, सही बता रहे हैं आप लोग, क्या बात है, जबरदस्त आंसर दे रहे हैं आप तो आज जो है छा गए भाई, छा गए, गजब, बहुत बढ़िया। इस तरीके से आपको पता है बाइल कहाँ से निकलता है, लीवर से निकलता है। काइम जो है स्टमक के खाने को बोलते हैं। सक्कस इंटेरिकस जो इंटेस्टाइनल जूस होता है उसको बोले, याद रखोगे ये भी पॉइंट इंपॉर्टेंट है, याद रखो ये क्या है, इंटेस्टाइनल जूस है, क्या याद रखोगे, इंटेस्टाइनल जूस है, इंटेस्टाइन में पाए जाने वाले जूस को बोलते हैं सक्कस इंटेरिकस बोलते हैं, याद रखो बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। र्यूमिन एक अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैंने बोला था क्वेश्चन पिछले टर्न पे हमने बात किया था कि जैसे हम लोग क्या करते हैं कि खाने को खाने को क्या करते हैं कि ऐसा हमारे पास स्टमक जो है इनवॉलेंट्री होता है, तो हम लोग कभी नहीं होता है कि हम लोग कहीं कहीं जैसे ऐसे होता है कि खाना जो है खाने के लिए जैसे पार्टी में जाते हैं तो कुछ लोग सुबह से खाना खाना बंद कर देते हैं कि शाम को तो खाना ही है कायदे से। तो ऐसा नहीं होता है, ऐसा कभी नहीं होता है कि हम लोग खाना खाने जाएँ और स्टोर करके चले आएँ। कभी क्या होगा, जानवरों को अगर देखा होगा आपने तो जानवर क्या करते हैं, जाते हैं चारागाह में खूब खाना खा के चले आते हैं, खूब खाना के जब खा के चले आते हैं, घर आते आराम से चबा चबा के गैस निकालते हैं, मीथेन गैस निकालते हैं, वाइट वाइट झाग निकलता है और खाने को डाइजेस्ट करते हैं, तो पलट के वापस कर लेते हैं खाने को। हम लोग ऐसा पलट के नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अगर हम लोग पलट के ऐसा करेंगे तो क्या होगा कि जैसे मान लो किसी पड़ोस में कोई पार्टी है, हम लोग गए पनीर भर के लेके चले आए और पता चला पलट के जितने परिवार हैं थोड़ा थोड़ा निकाल के दे देंगे, ऐसा नहीं होगा। इसलिए नेचर ने हमारे को क्या कर दिया, हमारे स्टमक को इनवॉलेंट्री बना दिया, जबकि जानवरों का स्टमक का कुछ पार्ट वॉलेंट्री होता है, याद रखेंगे। चलिए आंसर मिलना चालू हो गया। रूमेन किसका पार्ट है और आंसर है आपका सही है, स्टमक का पार्ट है। क्या बात है धर्मेंद्र, महिमा, शिवानी, सुमित, धर्मेंद्र, क्या बात है, आर रविचंद्रन, गजब, बहुत बढ़िया आंसर दे रहे हैं। और इस तरीके से तो मैं बता रहा हूं आपको, क्या मैं बताऊं, आप लोग सभी आंसर बता रहे हैं, क्या बात है, जबरदस्त। यह लग रहा है कि यहाँ पढ़ाई आपकी अच्छी हो रही है। रूसी, शिवम, धर्मेंद्र, प्रांचल, बहुत बढ़िया। चलिए ठीक है, अजय, <clears throat> क्या बात है, क्या बात है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। इसी तरीके से कह रहा कि फिर मैंने पूछा है कि which of the following only internal organ Human organ which can regenerate, कौन सा ऐसा ऑर्गन है जो फिर से रीजनरेट कर सकता है? और आपको मैं आर्गन की बात करूं, आर्गन में जो अभी आपने देखा होगा हैदराबाद वगैरह की केस देखा होगा कि जो है एक का हार्ट जो है ट्रांसप्लांट करने के लिए जो है भेजा गया था, तो हार्ट की जो है लाइफ होती है, जो हार्ट की जो लाइफ होती है कि मतलब एक जगह से दूसरी जगह तक आपको शिफ्ट करना है तो मैक्सिमम जो होता है वो करीब छः से आठ घंटे तक होता है, तो वो मैक्सिमम लाइफ होता है। किडनी जो है वो अड़तालीस घंटे, दो दिन तक रख सकते हो किडनी। लीवर भी आपका दस घंटे तक टाइम होता है, तो वो सारी चीज़ें आपको पता है। चलिए ठीक है, बिल्कुल सही है। चलिए आंसर बढ़ते हैं इसी तरीके से, और आंसर मिला कि आंसर मिला, क्या बात है, लीवर, लीवर रीजनरेट कर रहे हैं। रीजनरेशन पावर सबसे ज्यादा किसके होती है? आंसर है लीवर। याद रखो लीवर को रीजनरेट किया जा सकता है, क्या बात है, जबरदस्त। और सबसे कम किसका? अच्छा स्प्लीन के बारे में याद रखो, स्प्लीन को क्या बोला जाता है? याद रखोगे क्या बोला जाता है? ब्लड बैंक बोला जाता है। याद रखो इसको बोला जाता है ब्लड बैंक बोला जाता है, बोला जाता है। याद रखो ऐसा ऑर्गन है स्प्लीन जो सिर्फ सिर्फ इंप्योर ब्लड लेता, प्योर ब्लड लेता है, इंप्योर ब्लड कभी नहीं ले सकता है। याद रखोगे लीवर की स्टडी को हेपेटोलॉजी कहते हैं। कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए और कोई भी क्वेश्चन आपको एकदम दिमाग में हमेशा फ्रेश तरीके से बना रहना चाहिए। मैं बता रहा हूं, अगर आपने अच्छे से पढ़ा है तो आपको खुद लगेगा कि हम भूलना भूल जाएंगे। एक बार पढ़ेंगे तो दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं होगी। याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। क्या बात है, श्वेता, दीपेंद्र, आदित्य, आकांक्षा, हाँ हाँ आ, हाँ <laughs> ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, धर्मेंद्र, रूसी, चलिए ठीक है। लोवेस्ट रिजनरेशन पावर ब्रेन की होती है रूसी, आपने बताया, बहुत बढ़िया। चलिए ब्लड बैंक बोलते हैं, चलिए आपने बोला। सिरोसिस एक बीमारी है जो किस आर्गन को प्रभावित करती है? सिरोसिस आर्गन किस आर्गन को प्रभावित करती है, जल्दी से आप बताओगे। क्या बात है, हिपेटोलॉजी आंसर बताया प्रांचल ने, क्या बात है, क्या बात है, बहुत बढ़िया। सुमित आपने बताया, अंकिता क्या बात है, अंशिका, अजय, ठीक है ठीक है, बहुत बढ़िया। मास्किटो के टीथ के आपने थोड़ा आ, दिए थे तो फिर कैसे खाएंगे? अच्छा शिवम ने बोला है, ठीक है ठीक है, कोई नहीं कोई नहीं। चलिए चलिए यहाँ पे बात कर रहे हैं हम लोग कि सिरोसिस जो है बीमारी कहाँ की होती है, और आंसर मिलना मुझे चालू हो गया, क्या बात है, आंसर मिला, रूसी ने आंसर दिया, सुमित ने आंसर दिया, क्या बात है, जबरदस्त जबरदस्त। आंसर सही क्या है? सिरोसिस कहाँ की प्रॉब्लम है? लीवर की। जो लोग दारू ज्यादा पीते हैं, दारू ज्यादा पीते हैं तो उनका लीवर जो है वो क्या हो जाता है, खराब हो जाता है, कहा जाता है जिगर। लोग कहते हैं जिगर में बहुत आग है, आग ओग नहीं होती है, आग हो गई तो समझ लो सिरोसिस हो गई, याद रखो। और बहुत लंबे समय तक रहा अगर सिरोसिस तो कैंसर बन जाता है, याद रखोगे। सिगरेट पीना भी स्वास्थ्य के लिए हानिकारक है, दारू पीना और नुकसान है। इसका मतलब ये नहीं कि जो है कहो नहीं सिगरेट कम नुकसान करता है तो पिए, नहीं, सिगरेट में कार्बन मोनोऑक्साइड निकलता है। इसके बाद बेंजीन, जो छल्ले लोग बनाते हैं, सिगरेट के छल्ले देखा होगा आपने बनाते हुए, वो छल्ला बनाएं तो बहुत गड़बड़ है।
इसका मतलब सिगरेट पिए भी नहीं किसी भी तरीके से। जो छल्ले लोग बनाते हैं उसमें क्या होता है, देखें एक चीज याद रखोगे, जो छल्ला होता है सिगरेट का, बेंजीन होती है और बेंजीन लंग कैंसर काज करती है, याद रखोगे बहुत इंपॉर्टेंट, लंग कैंसर काज करती है। इसलिए दारू भी नहीं अच्छी है, सिगरेट भी अच्छी नहीं है, और बाकी तो जो तंबाकू वगैरह वो तो एकदम रद्दी होता ही है। लेकिन फिर कुछ लोग कहते हैं, जैसे इलाहाबाद वगैरह के बच्चे जो पढ़ाई करते हैं, मैंने देखा है उसको बोलते हैं बीबीसी बोलते हैं, मतलब बुद्धिवर्धक चूर्ण बोलते हैं, पता नहीं कौन कौन सा कॉन्सेप्ट उनका होता है, तो वो ऐसा भी बताते हैं, लेकिन बकवास है। सारी चीज़ें जो है वो डायरेक्ट तंबाकू का असर, ऐसा पूछेगा तंबाकू किस आर्गन को प्रभावित करता है, डायरेक्ट कार्डियक पे अटैक करता है, याद रखो। तंबाकू जो अटैक करता है कहां पे करता है, हार्ट को अटैक करता है, दिल पे चोट पहुंचाता है, याद रखोगे, इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। चलिए यहाँ पे सारी चीजें क्लियर है। हाँ हाँ <laughs> चलिए आदित्य आपने बोला, अजय आपने बोला हमारा हमार जिगरा में दम है, क्या बात है। <laughs> चलिए सही है, सही है। लोग कहते हैं जिगर में आग है, है ना, जिगर बड़ा होना चाहिए, कलेजा बड़ा होना चाहिए। अरे कुछ नहीं बड़ा होना चाहिए, ज्यादा बड़ा होगा हिपैटोमेगैली हो जाएगा, याद रखो। हिपैटोमेगैली तो सांस लेने में दिक्कत हो जाएगी, परेशान हो जाएंगे। चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है। हाँ रूसी आपने बोला ऑस्टियोस्क्लेरोसिस भी होता है, ठीक है, ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया। <clears throat> <laughs> चलिए चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे क्वेश्चन है कि which of the following part of store vitamin A D B twelve, कौन स्टोर करता है, ब्रेन, लीवर, पेंक्रियाज या आरबीसी? जल्दी से मुझे बताएंगे, आंसर सही मिलना चालू हो गया। और कौन किसको स्टोर करता है ये आपको बताना है। ठीक है, ठीक है, ठीक है, हाँ बिल्कुल। <laughs> ठीक है, ठीक है, ठीक है। एक्चुअल में क्या है, हमारे यहाँ अवेयरनेस की सबसे कमी है। अवेयरनेस की क्या है, सबसे कमी है कि हम लोग खाते पीते सोते चार दिन की जिंदगी, चार दिन की कहाँ जिंदगी है भाई, चार दिन की थोड़ी जिंदगी हो तो लोग कहते हैं चार दिन की जिंदगी है, कम से कम भाई साठ सत्तर साल की जिंदगी हो तो लोग चार दिन में कन्वर्ट कर देते हैं, तो यह तो गलत हो जाता ना इस तरीके से। चलिए ठीक है, चलिए सेशन बहुत अच्छा लगेगा आपको, आज का सेशन अच्छा लगेगा, मजा आएगा। चलिए इस तरीके से और आंसर मिलना चालू हुआ, क्या मेरे सरों गजब, बहुत बढ़िया। और आंसर क्या मिला, आंसर जो मिला वो कौन सा, यहां पे अगर हम बात करें कौन स्टोर करता है, लीवर हमने बताया था, लीवर में स्टोर होता है, याद रखोगे। क्या बात है, जबरदस्त। रूसी, आयुष, सुमित, ठीक है, चौरसिया, महिमा, ठीक है, आप लोग आयुष आंसर बताया आपने। लीवर याद रखो, लीवर में विटामिन, जितने फैट सॉल्युबल विटामिन होती है लगभग स्टोर होती हैं हमारी बॉडी में, विटामिन बी और सी नहीं स्टोर होती, बस इतना ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, मजा आ रहा होगा सेशन में, ठीक है, मजा आ रहा होगा जल्दी। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। हाँ हाँ, मॉस्किटो का आपने बोला चार दिन की जिंदगी होती है, नहीं मॉस्किटो को चार दिन नहीं होती है, मॉस्किटो को महीने भर की जिंदगी होती है, याद रखो महीने भर की जिंदगी होती है, मस्त रहते हैं वो सब। मे फ्लाई, मे मक्खी जो होती है उसकी एक दिन की जिंदगी होती है। सोचो एक दिन में पढ़ना लिखना भी है उनको, शादी ब्याह भी करना है, एक दिन में उनकी आगे जनरेशन भी बढ़ाने हैं, मतलब बर्थडे भी मनाएंगे, डेथ डे भी मनाएंगे, सब कुछ मनाएंगे एक दिन में। कितना इंपॉर्टेंट उनकी लाइफ होगी। मे मक्खी, मे फ्लाई, एक दिन की लाइफ होती है।
चलिए चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। इस तरीके से आंसर आप लोग देना चालू करें। इंट्रिंसिक फैक्टर जो होता है वो किस चीज के लिए होता है, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये जरूर याद रखेंगे, क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखोगे। बी ट्वेल्व का एब्जॉर्प्शन के लिए होता है, काफी लोग ने आंसर दिया। महिमा, योगेंद्र, पिंकी, शिवम, रूसी, क्या बात है, बी ट्वेल्व बिल्कुल सही आंसर आप लोग का है और मजा आ गया, आप लोग आंसर बता रहे हैं इस तरीके से मजा आ रहा है, क्या बात है, जबरदस्त। सेशन जो है लास्ट तक बने रहेंगे जरूर, लाइक भी कर दीजिए, याद रखिए लाइक भी कर दीजिए, क्योंकि आप हैं, क्योंकि आप मेरी एनर्जी हैं, ठीक है। इसी तरीके से आपको खुद समझ में आएगा कि सारी चीजें बेहतर से बेहतर हो रही हैं। उम्मीद करेंगे आपकी तैयारी अच्छी होगी। चलिए आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन में। चलो कह रहा कि एक्सेस कार्बोहाइड्रेट, अगर ज्यादा कार्बोहाइड्रेट हमारी बॉडी के अंदर हो गया तो क्या होगा, जल्दी से बताएंगे। कार्बोहाइड्रेट हमारे अंदर अगर ज्यादा हो गया, बिल्कुल आ, यहाँ पे चंद्रभान ने बताया सही, दीपेंद्र, रूसी, क्या बात है, जबरदस्त, प्रांचल, ठीक है, आ, ठीक है, ठीक है, क्या बात है, सभी लोग आंसर कर रहे हैं, जबरदस्त आंसर कर रहे हैं, मुझे अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। आपको भी सेशन अच्छा लग रहा होगा, अगर अच्छा लग रहा हो सेशन तो यस या नो बताइए, सेशन अच्छा लग रहा है कि नहीं लग रहा है, जल्दी से मुझे बताएं यस या नो। और आंसर मिला एक्सेस कार्बोहाइड्रेट, अगर हमारे एक्सेस कार्बोहाइड्रेट हो जाए तो क्या होगा, स्टोर बॉडी, बॉडी में स्टोर हो जाएगा, या क्या होगा, change in the through lipogenesis, aminated हो जाएगा या स्टूल में बन जाएगा। जल्दी से मुझे बताएंगे क्या होगा, <clears throat> जल्दी से बताएंगे क्या होगा। एक्सेस, एक्सेस कार्बोहाइड्रेट हो जाएगा तो क्या होगा, जल्दी से मुझे बताएंगे यहाँ पे। बिल्कुल अगर स्टोर हो, वो स्टोर हो जाएगा बॉडी में, कार्बोहाइड्रेट अगर एक्सेस में चला जाए तो क्या होगा, स्टोर हो जाएगा, याद रखोगे स्टोर हो जाएगा। आंसर याद रखो, पहला आंसर सही होगा, पूनम ने आंसर दिया, ठीक है, आंसर सही है, बिल्कुल स्टोर हो जाएगा, वो फैट में कन्वर्ट हो जाएगा और यहाँ पे, यहाँ पे बदल जाएगा, हमारी बॉडी में स्टोर हो जाएगा, फैट के थ्रू में जमा हो जाएगा, याद रखोगे। तो कार्बोहाइड्रेट जमा रहता है, जब आप भूखा रहना स्टार्ट करते हो तो वो तोड़ता है। तो सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट डाइजेस्ट होता है जब कोई भूखा रहता है स्टार कंडीशन में, फिर उसके बाद फैट उसका गलता है, सबसे लास्ट में क्या गलता है याद रखो, सबसे लास्ट में क्या गलता है, सबसे लास्ट में प्रोटीन गलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और अच्छे से बताइएगा आप लोग। चलिए धर्मेंद्र, शुभम, शिवम, साक्षी, आप लोग अच्छा आंसर दे रहे हैं, क्या बात है, बहुत बढ़िया आंसर कर रहे हैं। टर्म विटामिन, विटामिन का टर्म किसने इंट्रोड्यूस किया था जल्दी से बताएंगे। पास्चर है, फंक है, प्रिस्टले है, लिस्चर है, जल्दी से बताओगे कि term vitamin was introduce by, vitamin का टर्म किसने दिया था जल्दी से आपको बताना है, जल्दी से बताएं। Vitamin term was given by, बिल्कुल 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 आपने बोला मुकेश, सही बोला आपने, कार्बोहाइड्रेट फिर फैट then protein. चलिए चलिए ठीक है ठीक है ठीक है, क्या बात है। एडिपोज टिश्यू, आपने बोला कि रूसी एडिपोज टिश्यू होता है जो फैट को स्टोर करने का काम करता है। आपने देखा होगा एडिपोज टिश्यू का और एग्जांपल मैं बता दूं, जैसे आपने सुना होगा कि कैमल का जो हम्प होता है, ऊंट का जो पिछला हिस्सा होता है जो पानी को एब्जॉर्ब करके रखता है, वो भी एडिपोज टिश्यू होता है। चलिए बहुत बढ़िया, <laughs> ठीक है ठीक है ठीक है, बहुत बढ़िया। चलिए आप लोग का प्यार इसी तरीके से बना रहे, बढ़िया जो है सेशन चलता रहेगा। टर्म विटामिन किसने दिया था? फंक ने। फंक ने टर्म दिया था। क्या बात है, किसी का नहीं गलत होगा ये मुझे उम्मीद है, कोई बात नहीं, याद रखेंगे। फंक ने दिया था, सी फंक, कैस्मियर फंक ने विटामिन के बारे में बताया था। क्या बात है, जबरदस्त सेशन हो रहा है और लाइक शेयर आपका होना चाहिए, बहुत बढ़िया। Discover by Franklin Bert term, बिल्कुल आपने बोला कि होपकिंस ने डिस्कवरी किया था लेकिन टर्म फंक दिया था, फिर भी डिस्टर्ब ना होइएगा। विटामिन की अगर हम बात करेंगे तो दोनों रखेंगे, इसमें एक ही नाम आप रखेंगे, चाहे डिस्कवरी पूछे चाहे टर्म पूछे, तो फंक ही बताइएगा आप। क्लियर है, फंक ही बताइएगा और कुछ मत बताइएगा। चलिए यहाँ पे आंसर सही था, काफी लोग ने आंसर दिया। राजेश, सुरेश, साक्षी, आप लोग अच्छा आंसर करें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कह रहे हैं कि लार्ज इंटेस्टाइन, कौन सा लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट नहीं है, जल्दी से मुझे बताएंगे। लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट कौन सा नहीं है, जल्दी से बताएंगे, जल्दी से, जल्दी से बताएंगे। हाँ बिल्कुल बिल्कुल अजय, ठीक है ठीक है ठीक है, अरे कोई दिक्कत नहीं है, सेशन को तो ऐसा बनाया जाएगा, अभी तो शुरुआत है, सेशन ऐसा बनेगा, देखते रहिएगा। शाम के सेशन में जोड़ के देखिएगा, शाम साढ़े सात बजे जरूर आइएगा, देखिएगा सेशन कैसा होता है, तो दिखाएंगे आपको सेशन कितना मजेदार सेशन होता है, जैसे कि अभी है उससे भी तगड़ा शाम को साढ़े सात बजे सेशन में होगा। ठीक है ठीक है, चलिए ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। चलिए यहाँ पे आंसर है लार्ज इंटेस्टाइन का जो है कौन सा पार्ट नहीं है, तो याद रखो आंसर सही मिला, मुझे उम्मीद ही है कि आप लोग गलत नहीं करेंगे। डी आंसर बिल्कुल सही है, याद रखो डी आंसर सही है, तो डी आंसर बिल्कुल सही है, इस तरीके से डी आंसर सही हुआ। चूंकि रेक्टम कोलम सीसीआर मैंने बोला था, सीसीआर याद रखो, सीसीआर जो है ये पार्ट होता है किसका, लार्ज इंटेस्टाइन का। बाकी तीनों पार्ट क्या है, एक पार्ट क्या है वो स्मॉल इंटेस्टाइन का। एक क्वेश्चन है, उम्मीद है बताओगे, सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस क्या होता है, जल्दी से मुझे बताएंगे। और ये ठीक है ठीक है ठीक है <laughs> ठीक है बिमल, बहुत बढ़िया बहुत बढ़िया बिमल। चलिए ठीक है ठीक है ठीक है, चलिए और जल्दी से यहां पे बताएंगे कि हार्डेस्ट सब्सटेंस हमारी बॉडी के अंदर कौन सा होता है। बोन है, डेंटिन है, इस तरीके से। <clears throat> आ, ठीक है ठीक है बिमल, आपने बहुत अच्छा, आप अच्छा जवाब दे रहे हो, बहुत बढ़िया आपके विचार हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। बोन, डेंटिन, इनेमल और फाइब्रोकार्टिलेज, जल्दी से यहां पे आप बात करो, यहां पे कौन सा आंसर सही होगा, what is the hardest substance, याद रखें सबसे हार्डेस्ट सब्सटेंस कौन सा होता है। बिल्कुल आंसर मिला मुकेश, सगुन, साक्षी, रूसी, आप लोग अच्छा आंसर दे रहे हैं। और आंसर क्या है, इनेमल, जो कि कहां पाया जाता है, दांत में। कहां पाया जाता है, दांत में। तो सारी चीजें आप लोग अच्छे से बता रहे हैं। बोन कैल्शियम फास्फेट की बनी होती है, आपको पता है। फाइब्रोकार्टिलेज फाइबर का बना होता है, बोन कैल्शियम फास्फेट का बना होता है, याद रखें, सारी चीजें बता रहे हैं। तो चलिए इस तरीके से एक क्वेश्चन आ गया, आपको होमवर्क के लिए क्वेश्चन आ गया। तो मुझे उम्मीद है ये सेशन आपको जो, जो, जो यहाँ पे सारी चीजें आई आपको पता है क्या हो गया, तो ये आप कमेंट बॉक्स में इसका जवाब देंगे, ठीक है। तो चलिए इस तरीके से जो है हम लोगों ने यहाँ पे बात की, यहाँ पे बात की, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे मुझे उम्मीद है आपको सारी चीजें जो सेशन है वो जरूर पसंद आया होगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे बात करें हम लोग, <clears throat> ठीक है, तो मुझे उम्मीद है यहाँ पे आपको ये सारी चीज़ें अच्छी लगी होंगी। मुझे लगता है कि उम्मीद आपको अच्छा सेशन लगा होगा और इस तरीके से आप लोग अच्छे से बने रहेंगे। मुझे उम्मीद है आप अच्छे से रहेंगे। उम्मीद करते हैं आगे जो है अगली जो क्लास होगी साढ़े सात में जरूर जुड़ेंगे। आप लोग इतना सपोर्ट किया उसके लिए thank you.